दोस्तों आप सभी का फिर से स्वागत है टेक जनेटर यूटीब चैनल में और आज की वीडियों को बताने जा रहा हूं कि आप कायन मस्टर एप का यूज करके किसी भी वीडियो की कलर गेडिंग कैसे कर सकते हैं दोस्तों कि आपको इससे जाना है तो वीडियो का आखिए तक देख रहें और वीडियो को आपके बहुत काम की हो सकती है दोस्तों अगर आपनी वीडियो में कलर करना चाते हैं तो उसके लिए आपको एक अप्लिकेशन करना पड़ेगा जो कि अब भी स्कीन पर देख सकते हैं कायन मास्टर अप्लिकेशन तो दूस्ते से कैसे डाउनलोड और इंस्ट्रॉल करना इसको पर मैं पहले एक वीडियो करें आपको यूट्रेगे करना चाते हैं तो इसके बाद आपको निचे स्कॉल करना और यहाँ पे आपको SP बहुत सारे गल्दर को कि आपको कर लेंना है जो भी आपकी वीडियो को साथ सबसे बहतर लगे तो यहां पे उन सबसे Export by artic Benny कंशा कर लिया दोस्तों के आपको करना है जो मैं कर ले रहा हूं मैं कर दोस्तों का लगा, आने के बाद आपको करने कुरने के बाद अब को यहां पे इस निफकिन को लगाना तो क्यम्ति श्क्रिप्शन में मिल जाई डाउनलोड कर सकतें शॉत कि यहां डाउनलोड को सकते हैं इसके बा야 मीडिया पी यहां मीडिया पे आने के बाद आपको reservat के डाउनलोड रोस है ने मेगा जाय को ऐस पिल्णक आप अप्शिंन कौई उगरा तो इस वीडियो में कुई मियुजीक लगा सकते हैं तो यहां पर al hierom on आपने music को find करने के बाद आपको करना कुछ नहीं है आपको अपने music के option पर click करना और यहां plus पर click कर देना है उसके पर दोस्तों आपको यहां click कर देना है उसके बाद आपका जो भी extra music है पहले आप music clear पर click करें फिर नीचे यहां option trim and split option मिलता है इस पर click करें और Trim to Right or Playhead वाले option पे क्लिक कर दें इससे जो आपकी जो आडियो आपके वीडियो के लैन्द जितनी हो जाएगी उसके बाद आपको अपनी ओडियो पे क्लिक करें इसे background कर दें और इसकी जो आडियो है से थोड़ा कम कर दें अपने हिसाब से तो मैं यहां से 75 रहने देता दोस्तो अब आपकी वीडियो लग लग तयार में यहाँ पर एक extra ऐसक्ता है जो आप लगा सकते हों उसके लापको इसलिहं बताया है क्योंकि यह कि उब्सक्रांगा cinematic opening का feature देता है तो ये करने से आपका जो audio है और जो cinematic bar हो थोड़ा पीछे खितक गया होगा तो आपको करना क्या है आपको इसे थोड़ा और आगे ले आना है जिसके आप वीडियो में देख सकते हैं और अब आपकी इसे फिर प्ले करके देख लेते हैं तो जिसके आप देख सकते हैं यह थोड़ी देल ब्लैक ही रहेगा उसके बाद यह सिनेमेटिक तरीके से ओपन होगा और उसके बाद यह कितना प्रोफेशनल लग रहा है तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है अपनी वीडियो में सिनेमेटिक लुक दे सकते हैं तो दोस्तों अगर आपके वीडियो पसंद आई तो ज़रू से लाइक करेगा और अगर अभी तक आपने हमारे वीटिविशन सब्सक्राइब नहीं कर तो सब्सक्राइब कर लीजेगा क्योंकि हम इस पर आते हेलफी वीडियो लाते रहते हैं जो आपके बहुत काम की हो सकती है